मैं बायो कीरीज फॉर 10th क्लास चैनल से आपका टीचर शौर रिवर्मा आज आपको नेक्स्ट टॉपिक जो हमारा न्यूट्रिशन इन प्लांट्स है लाइफ प्रोसेस चैप्टर का उसको शुक्राइब जा रहा हूँ जैसे लीविंग और्गनिस्म हैं हम और्गनिस्म हैं हुमन बींग्स और अनिमल्स प्लांट्स को भी फूट चाहिए होता है उन्हें एनर्जी के लिए जिससे कि वह अपने वेरियस मेटाबॉलिक अक्टिवटीज परफार्म कर सके हैं जैसे कि अनिमल्स इधर से उधर मूव कर सकते हैं खाने की स्खोज में प्लांट्स जस्ट स्टेंड स्टेल एट वन प्लेस और फूट प्लांट्स नहीं घूम सकते हैं वो एकी जगह पर खड़े होकर उतना फूट बनाते रहते हैं जो ग्रीन प्लांट्स होते हैं वो और अपना खाना खुद बनाते हैं एक प्रोसेस से जिसको फोटो सिंथेस कहा जाता है फोटो मेंस लाइट एंड सिंथेस मेंस तुबिल्ड दस फोटो सिंथेस मेंस बिल्ड बिल्ड बाइट फोटो सिंथेस दो वर्ड को मिक्स करके बनाया गया है जिसमें फोटो उसका मींस होता है लाइट और सिंथेस का मीन होता है तू बिल्ड इसलिए फोटो सिंथेस का मत प्लांट्स के अंदर एक लोड़ोफिल होता है जो उसको खाना बनाने में मदद करता है सनलाइट की प्रजेंस में और कार्बन डायोकसाइड और वाटर की मदद से chlorophyll is present in the green colored bodies called chloroplast inside the plant cells chlorophyll दो होता है वो plant cells के अंदर पाया जाता है inside the chloroplast in fact the leaves of plant are green because they contain tiny green colored organelles called chloroplast leaves of a plant are green plant की leaves green इसले होती है क्योंकि उनके अंदर एक green colored organelles होती है जिसको chloroplast कहते हैं जिसके अंदर chlorophyll present होता है keeping these points in minds we can now define the process of photosynthesis as follows यह सब चीज़े दिमाग में रखते हुए अब हम photosynthesis का process define करेंगे the process by which green plants make their own food from carbon dioxide and water by using sunlight in the presence of chlorophyll is called photosynthesis यह definition आ गई है अपर photosynthesis की oxygen gas is released during photosynthesis oxygen gas बहार निकलती है photosynthesis के समय झarna आज हम ए्प़े आहर नाइस के शो झालाी है झालाी होता है झालास की